नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक लेटेस्ट वीडियो के साथ। सामने आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, शिक्षकों के सत्तर हजार पद खाली। हाँ जी दोस्तों, सिर्फ ये एक राज्य की यहाँ बात हो रही है। एक एक राज्य में अगर सत्तर सत्तर हजार पद शिक्षकों के खाली हैं तो स्कूलों में पढ़ा कौन रहा है? फिर बोलते हैं कि सरकारी स्कूल बंद हो रहे हैं, बच्चे बच्चे आएंगे किस लिए जब शिक्षक ही नहीं है। PGT, TGT, PRT के सभी की वैकेंसियां खाली हैं, तो इनसे जुड़ी हुई एक नई अपडेट आई है निकल के। सरकार का क्या कहना है, कब से भर्ती की जाएंगी, तो सारी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाएगी। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और Teachers recruitment से जुड़ी हुई सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। बाकी जो Delhi में guest teachers की recruitment आई हुई है, उन पदों के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है उससे जुड़ा हुआ एक वीडियो मैं अभी कुछ देर पहले आप लोगों के लिए लेके आया था। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो वहां एक कमेंट आ रही है कि जो CTET का रोल नंबर भरना है, फिल करना है, यहाँ ये देखिए, ये हम नहीं कर पा रहे हैं। Type of teacher eligibility test यहाँ टिक करने के बाद भी यहाँ ऑप्शन नहीं आ रहा है CTET का रोल नंबर फिल करने का। तो ये क्यों नहीं आ रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। जिस समय आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ एंटर करेंगे उस समय आपको CTET भी एंटर करना, फिल करना है। ये देखिए यहाँ सिलेक्ट करके और ये देखिए CTET आपको लिखा हुआ दिखाई देगा, आपको ये CTET सिलेक्ट करके तो इसकी डिटेल्स आपको यहाँ फिल करनी होंगी। जैसे ही आप यहाँ CTET एंटर कर देंगे क्वालिफिकेशन में, तो उसके बाद ये देखिए ऑप्शन आपका अवेलेबल हो जाएगा, आप यहाँ CTET का रोल नंबर एंटर कर पाएंगे उसके बाद। तो बाकी अब देख लेते हैं सत्तर हजार शिक्षकों की जो वैकेंसियां खाली हैं वो कहाँ है और पूरी न्यूज क्या है। सत्तर हजार पद खाली, दो साल से चालीस हजार पात्र शिक्षक कर रहे नियुक्ति का इंतजार। आठ साल बाद दो हज़ार अठारह में आयोजित हुई थी शिक्षक पात्रता परीक्षा। आगे पूरी न्यूज देखिए। स्कूलों में इस सत्र में पात्रता परीक्षा के बाद भी शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हो पाई है। पात्रता परीक्षा पास कर चुके चालीस हजार शिक्षकों को अब अगले सत्र में नियुक्ति की उम्मीद है। करीब आठ साल बाद दो हज़ार अठारह में शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित की गई थी। मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद चालीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति होनी थी, लेकिन विभाग ने बीस हजार पाँच सौ पद ही स्वीकृत किए गए। इनमें उच्च माध्यमिक शिक्षक के पंद्रह हजार और माध्यमिक के पाँच हजार छह सौ सत्तर पदों पर भर्ती होनी थी। एक जुलाई दो हज़ार बीस से प्राविधिक चयन सूची एवं प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का सत्यापन शुरू किया गया, जो तीन जुलाई दो हज़ार बीस तक जारी रहा। इसके तहत जिला स्तर पर बनाए गए सत्यापन केंद्रों पर कोरोना गाइडलाइंस का पालन करते हुए सत्यापन प्रक्रिया शुरू हुई। चार जुलाई को शासन ने सत्यापन की कार्रवाई रोक दी थी। ज्ञात हो कि वर्ग एक और वर्ग दो दोनों परीक्षा के लिए साढ़े पांच लाख अभ्यर्थी शामिल हुए थे। वहीं पात्र अभ्यर्थियों की संख्या ढाई लाख है, फिर भी खाली रहेंगे पद। देखिए सत्तर हजार शिक्षकों के पद खाली हैं। अगर बीस हजार पाँच सौ पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति कर ली जाती है तो इसके बाद भी करीब पचास हजार पद खाली रहेंगे।
कोरोना संक्रमण से शिक्षकों की सुरक्षा के मद्देनजर सत्यापन की प्रक्रिया रोकी गई थी। इस संबंध में शासन स्तर पर विचार चल रहा है। आदेश मिलते ही भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। तो ये है दोस्तों अपडेट। अकेले मध्य प्रदेश में ही सत्तर हजार शिक्षकों के पद खाली है। बीस हजार पाँच सौ पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू की गई थी, वो भी अभी हाल फिलहाल रुकी हुई है। तो वो कब से शुरू की जाएगी और बाकी नई recruitment कब आएगी, इसके बारे में कोई भी खबर, कोई भी समाचार हमारे तक पहुंचेगा, हम आप तक पहुंचा देंगे इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से। उसके लिए कर लें चैनल को सब्सक्राइब। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।